Hello students, last video में हमने जो था Game Theory के दो मेथड डिस्कस किए थे और जो सेकंड मेथड था डोमिनेंस रूल, अब उस मेथड के जो न्यूमेरिकल्स हैं वो हम करेंगे आज अभी। और वो न्यूमेरिकल्स कैसे करेंगे ध्यान से देखिएगा ज़रा। ये कुछ एक क्वेश्चंस रखे हैं। Find the game determine sorry for the game determine optimum strategy and the value of game. एक तो बोला उसकी स्ट्रैटेजी बताओ और वैल्यू ऑफ गेम क्या होगी बताओ। तो पहला क्वेश्चन है player A player B, first row is five comma one, third row second row is three comma four. तो यहाँ पर क्या टू क्रॉस टू ऑर्डर का मैट्रिक्स है। तो इस क्वेश्चन को लेने का मकसद मेरा यही है क्योंकि इस मेथड से जितने भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं, देखो अब ये प्रॉब्लम है थ्री क्रॉस थ्री की, I think ये प्रॉब्लम छः क्रॉस छः की, जितने भी मैट्रिसेस हैं उनको हमने अल्टीमेटली टू क्रॉस टू में कन्वर्ट करना है। और टू क्रॉस टू में जैसे कन्वर्ट करेंगे फिर उसको हम इसकी हेल्प से सॉल्व करेंगे, जो हम लास्ट वीडियो में मैं आपको मेथड बता चुका हूँ, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, उसी तरीके से दूसरा क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन है, there are so many questions, चौथा, पाँचवा, छठा, ये एक अप्लाइड प्रॉब्लम है और ये अप्लाइड प्रॉब्लम आप आराम से पढ़ेंगे, करेंगे खुद, मैं नहीं कराऊंगा इसको। ठीक है जी, अब बारी बारी से मैं आपको दो कर क्वेश्चन कराता हूँ, दो या तीन क्वेश्चन, बाकी फिर आप खुद करेंगे। तो कम टू फर्स्ट क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन हैं पेपर में आए हुए हैं। Explain the term saddle point, mix strategy and concept of domine dominancy, give example. तो इसमें कुछ नहीं, सैडल पॉइंट की डेफिनेशन पूछी, मिक्स स्ट्रेटेजी की डेफिनेशन पूछी, डोमिनेंस रूल क्या है वो पूछा है, और उसका इसका एग्जाम्पल पूछा, तो एग्जाम्पल आप कुछ भी दे सकते हैं। Solve three by three game by simplex method. अच्छा हाँ, ये सिम्प्लेक्स मेथड यहाँ से इसको हम नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे, इसको यहाँ आपने अवॉइड करना है। तो उसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, फिर L P L P techniques simplex method, इसको हम नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे। ठीक है जी, ये भी I think मेरे को लग रहा है उस ना ये हो जाएगा इस मेथड से। तो सिम्प्लेक्स मेथड को हम नेक्स्ट टॉपिक में स्टडी करेंगे, इसमें मैं इसी की बात कर रहा हूँ। चलिए जरा, so question number one, question number one देखा आपका टू क्रॉस टू ऑर्डर का, five one three four, A one A two B one B two. तो clearly there is no saddle point, आप चेक कर सकते हैं। पहली रो में सबसे छोटा एलिमेंट वन, दूसरी रो में सबसे छोटा एलिमेंट थ्री, पहली रो में सबसे बड़ा एलिमेंट पाँच, इसमें सबसे बड़ा एलिमेंट चार। तो किसी भी एलिमेंट के ऊपर सर्कल तथा रेक्टेंगल नहीं आया, इसका मतलब इसके पास प्योर स्ट्रेटेजी नहीं है। प्योर स्ट्रेटेजी नहीं है मतलब सैडल पॉइंट नहीं है। अब सैडल पॉइंट नहीं तो डोमिनेंस रूल से चलेंगे। तो डोमिनेंस रूल क्या बोलता है, मैट्रिक्स को टू क्रॉस टू में कन्वर्ट करो। तो ये तो ऑलरेडी टू क्रॉस टू में, जैसे ही टू क्रॉस टू में कन्वर्ट हुआ तो हमारा रूल क्या बोलता है, let capital B be the value of game.
फिर क्या करते हैं? फ़र्स्ट कॉलम को, फ़र्स्ट कॉलम के एंट्री को इससे गुणा करते हैं, वी के बराबर इक्वेट करते हैं, इन एंट्रीज को इनके साथ मल्टीप्लाई करते हैं, वी के साथ इक्वेट करते हैं। और तीसरी क्वेश्चन होती है A one plus A two equal to one. तो ये क्वेश्चन तो स्टैंडर्ड क्वेश्चन हमेशा होगी। उसके बाद इन दोनों इक्वेशनों को इक्वेट करो क्योंकि both are equal to V and these are the steps which are common for every question, ध्यान रखना है। तो यहाँ से वी भी, यहाँ से वी उठाओ, यहाँ पुट कर दो या दोनों को घटा दो, जैसे भी आपको ठीक लगता है। तो इन दोनों को घटा के ये क्वेश्चन बन गई। इसको नंबर वन दे दिया, इसको नंबर टू दे दिया फॉर एवरी क्वेश्चन। और उसके बाद दो इक्वेशन आ गई। अब साइमल्टेनियस इक्वेशन कैसे सॉल्व करते हैं, दोनों को ऐड कर दो, ए वन मिल जाएगा, ए वन की वैल्यू किसी एक में रख दो, ए टू मिल जाएगा। ठीक है, तो this is the way how to calculate A one and A two. उस तरीके से second second set second set बनेगा प्लेयर बी का। प्लेयर बी का कैसे बनेगा, रो को बी वन बी टू से गुणा करना, five B one plus B two equal to capital B, three B one plus four B two equal to capital B और B one plus B two equal to one. ये दोनों बी के बराबर हैं फॉर एवरी क्वेश्चन। दोनों को इक्वेट करो या दोनों को घटा दो, आपके पास ये क्वेश्चन बन जाएगी। फिर इन दोनों को सॉल्व करो और इन दोनों को सॉल्व करके वैल्यू निकल गई। ठीक है, तो वैल्यू ऑफ गेम क्या होती है, फार्मूला, वैल्यू ऑफ गेम का फार्मूला, फार्मूला नहीं सॉरी, ये A one A two B one B two निकल गए हैं। चार इक्वेशन आपके पास हैं, चार में से जो मर्जी इक्वेशन यूज़ कर लो, किसी भी एक इक्वेशन से you can find we. तो वी आ गया इतना, तो वैल्यू ऑफ गेम मिल गई। ठीक है, सेटल पॉइंट नहीं मिलेगा यहाँ पे, ध्यान रखना है। तो सेटल पॉइंट अगर नहीं मिलेगा तो हमारी होगी मिक्स स्ट्रैटेजी, और ए की स्ट्रैटेजी है A one comma A two, A one comma A two means A जो वैल्यू निकाली आपने। तो this is the strategy for player A and B one B two, this is the strategy for player B. Clear हो गया जी। अब देखते हैं ज़रा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर का, ये लेके चले हम क्वेश्चन। ये ए प्लेयर दे रखा है one two three, B player दे रखा है वन टू थ्री। इस वन टू थ्री की बजाय मैंने इसको नाम दे दिया X one X two X three, जैसे वहाँ A one A two A three था क्योंकि वेरिएबल आपको लेने पड़ेंगे। यहाँ पर नाम दे दिया by one by two by three. ठीक है जी। तो डोमिनेंस रूल क्या बोलता है, आपने उस रो को डिलीट करना है जिसकी एंट्रीज इसी मैट्रिक्स की किसी न किसी रो से छोटी या बराबर हों। देखो ज़रा कौन सा ऐसी रो है, देखो ज़रा सेकंड रो को एनालाइज करो तो minus three is less than two, minus three equal to three, four is equal to four. इसका मतलब सेकंड रो जो है it is deleted from this matrix and we left with first row and third row. फिर रिपीट कर रहा हूँ, उस रो को डिलीट करना है जिसकी एंट्रीज इसी मैट्रिक्स की किसी और रो से छोटी या बराबर हों, तो सेकंड रो is deleted. अब उस कॉलम को डिलीट करना है, कॉलम कौन सा डिलीट करना है जिसकी एंट्रीज किसी न किसी कॉलम से बड़ी या बराबर है। देखो ज़रा, तो कौन सा ऐसा कॉलम है जिसकी एंट्रीज बड़ी हैं, देखो ज़रा, सिक्स माइनस फोर से बड़ा लेकिन माइनस थ्री टू से छोटा हो रहा है, थ्री माइनस फोर से बड़ा, फोर टू से बड़ा, तो उसका मतलब ये वाला कॉलम डिलीट हो जाएगा। तो वो कॉलम डिलीट होगा जिसकी एंट्रीज बाकी किसी न किसी कॉलम से बड़ी होंगी। तो इसका मतलब ये कॉलम डिलीट होगा तो क्या बच गया, minus four six two and minus three. तो माइनस फोर सिक्स कौन सी है, फर्स्ट मतलब एक्स वन, यहाँ पर आ जाएगा एक्स वन, यहाँ पर आ गया एक्स वन, और टू माइनस थ्री कौन सी रो है, टू माइनस थ्री है ये वाली रो, तो यहाँ पर आ गया एक्स थ्री, ठीक है। यहाँ पर आ गया बाई वन, यहाँ पर आ गया बाई टू, ये आ गया बाई थ्री। तो यहाँ से बाई थ्री डिलीट हो गया, एक्स टू पहले डिलीट हो गया, तो we left with y one y two x one x three minus four six two and minus three, ठीक है जी। ये हमने लिख दिया यहाँ पे। बस जैसे टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स बना, बाकी काम आपका फिर टू क्रॉस टू का बना, let V be the value of game. अब इस टू क्रॉस टू मैट्रिक्स से आपकी चार इक्वेशन बन जाएंगी। अब आपको बता चुका हूँ मैं, पहले कॉलम को इन वेरिएबल से गुणा करना है एक इक्वेशन, दूसरे कॉलम को इन वेरिएबल से गुणा करना है दूसरी इक्वेशन, दोनों बी के बराबर। ये standard equation x one plus x three equal to one, जो भी वेरिएबल यहाँ पर होंगे x one plus x three equal to one, फिर इन दोनों को घटाना है, ये क्वेश्चन बन जाएगी, फिर दोनों को सॉल्व करना है, इसको और इसको सॉल्व करना है, एक्स वन एक्स थ्री निकल जाएंगे। वैसे यहाँ पे पहली रो को वेरिएबल से मल्टीप्लाई करना, minus four by one plus six by two equal to capital B, two by one minus three by two equal to capital B, ये बन गया। फिर इन दोनों को सॉल्व करना मतलब घटा देना है, ये क्वेश्चन बन जाएगी और y one plus y two equal to one standard equation, ठीक है, यहाँ से निकल जाएंगे। तो वैल्यूज़ निकल गई। अब ध्यान रखना एक्स वन एक्स थ्री की वैल्यू निकली, बाई वन बाई टू की वैल्यू निकली, यहाँ पर एक्स टू मिस है तो जो वेरिएबल मिस होगा उसकी वैल्यू होगी जीरो, यहाँ बाई थ्री मिस है तो बाई थ्री की वैल्यू होगी जीरो। तो वैल्यू ऑफ गेम आ गई जीरो। वैल्यू ऑफ गेम कैसे आई, x one x three y one y two को यूज़ करते हुए इन चार में से किसी भी एक इक्वेशन से भी निकाल सकते हैं, तो V zero. So this is a fair game. तो यह बनेगी mixed strategy for player is x one comma x two comma x three, x one x two तो निकल चुके हैं यहाँ पे, एक्स थ्री नहीं है तो एक्स थ्री की वैल्यू आ गई, sorry x one x three निकल चुके हैं, एक्स टू नहीं है तो एक्स टू की वैल्यू जीरो आ गई, इसमें बाई थ्री नहीं है तो बाई थ्री जीरो आ गया। So this is the question. तो मेरे ख्याल से कोई सिंपल है, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट से आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। अब उसके बाद बाकी क्वेश्चन आप खुद करेंगे। अब देखो ध्यान से एनालाइज करो इस क्वेश्चन को जरा। ये आपको छः क्रॉस छः ऑर्डर का मैट्रिक्स का क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है। पहला स्टेप देखो जरा क्या है, आपने उन रोज़ को डिलीट करना है जिसकी एंट्रीज किसी न किसी रो से छोटी हैं या बराबर हैं। देखो तो पहली रो तो सीधी नजर आ रही जीरो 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 जीरो, ये दूसरी रो से डिलीट हो जाएगी क्योंकि दूसरी रो के मेंबर जो हैं वो इस रो के प्रत्येक एलिमेंट से बड़े हैं या बराबर हैं। दूसरी रो जो है वो तीसरी से कंपेयर करके डिलीट हो जाएगी। देखो जब चार चार के बराबर, दो तीन से छोटा, जीरो वन से छोटा, दो तीन से छोटा, वन टू से छोटा, वन टू से, दूसरी रो भी डिलीट होगी। आप एट ए टाइम दो तीन स्टेप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका मतलब पहली रो भी डिलीट होगी, पहली रो दूसरी की वजह से डिलीट हुई, दूसरी रो तीसरी की वजह से डिलीट होगी, ठीक है। अब तीसरी रो देखो जरा किसी से डिलीट हो रही है, फोर फोर के बराबर, थ्री थ्री के बराबर, वन सेवन से छोटा, ठीक है, लेकिन ये थ्री माइनस फाइव से बड़ा हो गया, तो इसका मतलब ये सेकंड थर्ड रो डिलीट नहीं होगी। नेक्स्ट देखते हैं ज़रा, और भी किसी साथ कंपेयर और भी किसी के साथ कंपेयर करके देख सकते हैं। इसको तीसरी रो को चौथी के साथ कंपेयर कर लो, पांचवी सबके साथ कंपेयर करके देख लेना। अगर इसके एलिमेंट किसी भी रो से छोटे या बराबर हुए तो ये डिलीट हो जाएगी। पर थर्ड रो किसी से कंपेयर होके कैंसिल नहीं हो रही है। उसी तरीके से चौथी रो को पांचवीं से कंपेयर कर लो या किसी और के साथ कंपेयर कर लो तो I think कुछ भी नहीं है यहाँ पे, सात चार से बड़ा हो गया। अगर इसको मैं अब इस पांचवी रो को छवीं के साथ कंपेयर करो, चार चार के बराबर, तीन तीन के बराबर, चार तीन से बड़ा हो गया, ठीक है ना, चार तीन से बड़ा हो गया। मतलब इसका मतलब ये हुआ कि लास्ट वाली रो डिलीट हो सकती है। देखो चार चार के बराबर, तीन तीन के बराबर, तीन चार से छोटा, माइनस दो माइनस एक से छोटा, दो दो के बराबर, दो दो के बराबर, तो उसका लास्ट वाली रो भी डिलीट होगी। लास्ट वाली रो के एलिमेंट सेकंड लास्ट की रो से छोटे या बराबर आ रहे हैं, तो उसका मतलब पहली रो भी डिलीट होगी, दूसरी भी डिलीट होगी और लास्ट भी डिलीट होगी। तो बची कौन सी? तीसरी, चौथी, पांचवी। नामकरण तो पहले कर दिया, X one, X two, X three, X four, X five, X six, ठीक है। तो उन रो को डिलीट करना है जिनके मेंबर्स किसी न किसी रो से, वो किसी भी रो से हो सकते हैं, ध्यान रखना, किसी भी रो के साथ कंपेयर करेंगे तो उससे छोटे या बराबर आने चाहिए। डिलीट हो गया, ये बचा हमारे पास, ठीक है जी। ये ध्यान रखना, यहाँ पे देख लेना कौन सा बचा है, ये X three, X four, X five, by one, by two, by three, by four, by five, by six as it is. अब दूसरा स्टेप क्या, उस, उस कॉलम को डिलीट करना है, उस कॉलम को डिलीट करना है जिसके मेंबर किसी न किसी कॉलम से बड़े या बराबर। देखो जरा, पहले कॉलम के मेंबर इससे बड़े नजर आ रहे हैं, ठीक है। दूसरे कॉलम के मेंबर देखो किससे बड़े आ रहे हैं, लास्ट वाले कॉलम से बड़े आ रहे हैं, देखो थ्री थ्री थ्री, दो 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 से बड़े हैं, तो फर्स्ट और सेकंड कॉलम दोनों बाहर हो गए। लास्ट वाला कॉलम जो है इसके मेंबर सेकंड लास्ट से बड़े, टू टू के बराबर, वन से टू बड़ा, टू टू के बराबर, तो लास्ट कॉलम जो है इसकी वजह से डिलीट हो गया, ठीक है। तो पहला कॉलम दूसरे की वजह से डिलीट हो गया, दूसरा कॉलम लास्ट वाले की वजह से डिलीट हो गया, लास्ट वाला कॉलम इसकी वजह से डिलीट हो गया, और और कोई कॉलम कॉलम डिलीट हो रहा है, ये दो तीन से छोटा नहीं हो रहा है, ये तीन एक से बड़ा आ रहा है पर माइनस पाँच सात से छोटा हो जा रहा है, ये एक तीन से छोटा, तो बाकी कोई भी कॉलम डिलीट नहीं हो रहा है। तो पहला, दूसरा और लास्ट कॉलम डिलीट हो गए, और तीसरा, चौथा, पांचवा ये बच गए, ठीक है जी। फिर repeat the procedure again right from first step. First step क्या बोलता है, उस रो को डिलीट करना है जिसके मेंबर किसी न किसी रो से छोटे, एक सात से छोटा लेकिन तीन माइनस पाँच से बड़ा हो गया, चार सात से छोटा लेकिन माइनस एक माइनस पाँच से बड़ा हो गया, ठीक है। इसका कोई भी रो डिलीट नहीं हो रही। कॉलम देखते हैं, तीन एक से बड़ा माइनस पाँच सात से छोटा हो गया, बड़ा कॉलम डिलीट करना ध्यान रखना है। दो एक से बड़ा लेकिन एक सात से छोटा हो गया, तो इसका मतलब कॉलम भी कोई डिलीट नहीं हो रहा। ऐसा कोई भी कॉलम नहीं है हमारे पास जिसकी एंट्री किसी और कॉलम से बड़ी या बराबर है। इस केस में अब लगाएंगे आप थर्ड रूल। थर्ड रूल क्या बोलता है, किन्हीं एक ऐसी रो जिसकी एवरेज किन्हीं दो रो से छोटी है तो जिसकी जो रो छोटी है एवरेज से उसको हम डिलीट करेंगे। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, इन तीन में से किन्हीं दो रो की एवरेज हो सकता है, पहली दूसरी की एवरेज या दूसरी तीसरी की एवरेज या पहली तीसरी की एवरेज, किन्हीं दो रो की एवरेज जिस रो से बड़ी हो जाएगी उस रो को आपने डिलीट कर देना, ठीक है ना। जैसे यहाँ देखो जरा, पहली और दूसरी रो की एवरेज सात प्लस एक आठ, एवरेज समझते ना, एवरेज मतलब उनको जमा करके दो से डिवाइड करना, सात प्लस एक आठ, आठ बटा दो चार, चार चार के बराबर आ गया, माइनस पाँच प्लस तीन माइनस दो बटा दो माइनस एक बराबर आ गया, दो जमा एक तीन, तीन बटा दो, तीन बटा दो दो से छोटा हो गया, तो एवरेज जो है वो ये छोटी होगी, तो इसका मतलब लास्ट वाली, लास्ट वाली रो जो आपकी डिलीट हो जाएगी। So we left with this, ठीक है। अब रो तो दो बच गई, अब कॉलम भी डिलीट करना है एक, तो अब कॉलम देखें किस किस कॉलम की एवरेज जो है, पहले और दूसरे कॉलम की एवरेज देखो ज़रा, एक प्लस तीन चार, चार बटा दो दो बराबर होगी, सात माइनस पाँच दो, दो बटा दो बराबर होगी, तो इसका मतलब पहले और दूसरे कॉलम की एवरेज जो है वो दूसरे कॉलम के बराबर आ रही है, बराबर आ रही है या बड़ी आए, तो इस कॉलम को हम डिलीट करते हैं, यहाँ बराबर आ रही है तो ये कॉलम डिलीट हो जाएगा। तो we left with this two cross two matrix. और जैसे टू क्रॉस टू बचा, अब ये देख लेनी कौन सी एंट्री चल रही है, ये X three X four row चल रही थी, ये बाई थ्री बाई फोर, ये तुम्हारा काम है। बेटर, ज़्यादा बेटर है कि साथ साथ में वेरिएबल लिखते चलो। यहाँ पे, यहाँ पर कौन सा आया था, X three X four X five by one by two by three by four by five by six, फिर यहाँ से by one by two by six delete हो गया, तो by three by four by five बचा, X three X four X five बचा, फिर इसमें से है ना ये तुमने देखना लास्ट वाला कैंसिल हो गया, तो एक्स थ्री एक्स फोर बचा, यहाँ बाई थ्री बाई फोर बचा, बाकी काम फिर आपका। Let B be the value of game, फिर उस, इस मैट्रिक्स के अनुसार चार इक्वेशनें बनी, इनको सॉल्व किया, वेरिएबल्स की वैल्यू निकाल ली। अब यहाँ पर एक्स थ्री एक्स फोर की वैल्यू निकल रही है, निकलेगी मतलब, तो इसका मतलब X one X two X five X six zero आएंगे यहाँ पे, यहाँ बाई थ्री बाई फोर निकलेंगे, by one by two by five by six zero आएंगे, ठीक है जी। तो अब ये आपका काम है, सॉल्व किया, तो वैल्यू ऑफ गेम किसी एक क्वेश्चन से निकाल के you can find. तो mixed strategy for player A क्या, X one X two X three X four X five X six, तो जो एंट्रीज निकाली वो तो आ गई नॉन जीरो, बाकी सारी एंट्री जीरो। उसी तरीके से mixed strategy for player B, तो प्लेयर बी के लिए भी सेम सिचुएशन, जो एंट्रीज निकल गई वो लिख दी, जो नहीं है उनकी वैल्यू जीरो होगी, ठीक है। So this is the strategy, mix strategy for player. तो I think अब बाकी क्वेश्चन आप कर सकते हैं। ये क्वेश्चन नंबर सेवन जो आपका अप्लाइड प्रॉब्लम थी, तो you can do easily.
ये बताया गया है कॉइन्स की गेम है, यहाँ पे ऑड आए तो ऐसे होगा, इवन आए तो ऐसे होगा, तो आपको आराम से समझाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसकी। जैसे मैट्रिक्स बना, मैट्रिक्स बना के फिर आपने मूव करना है। उसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक और मैट्रिक्स वहाँ दे रखा आपको, इसको आपने स्टडी करना, तो वही कॉलम और रोज़ को डिलीट करके लास्ट में टू क्रॉस टू बचेगा, टू क्रॉस टू बचेगा, तो उसके बाद फिर हमने इसको फार्मूला लगा के सॉल्व कर देना है। उसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये अगेन ये भी आप कर लेंगे आराम से, मैं ये आपके सामने रख रहा हूँ, आप वीडियो स्टॉप करके इनको देख सकते हैं। तो this is your next question, ये इसकी कैलकुलेशन है, जैसे टू क्रॉस टू बचेगा उसके बाद फिर आप इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो उसी तरीके से ये नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी यू कैन डू ईजिली, आप कोशिश करेंगे खुद करें ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके बाद ये इसकी कैलकुलेशन आ गई, value of game, mix strategy for player A, mix strategy for player B, values आप निकाल चुके होंगे तो आपने ये सब्सटीट्यूट करनी है। So this is all about all about your second method of this game theory. उसके बाद आता है हमारे पास सिंप्लेक्स मेथड। तो सिंप्लेक्स मेथड की बात करूँगा मैं अब नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है जी। So thank you, thank you very much.